जालसाजी और दो नंबरी का मामला तो आपने बहुत ही सुना होगा, लेकिन आज एक ऐसा गंभीर मामले पे आज हम चर्चा करने वाले हैं जिसको सुनने के बाद आप भी चौंक जाएंगे। ये मामला है एक ऐसे गांव का जहां पे एक महिला यूट्यूबर ने लगभग 40 महिलाओं का पैसा लेकर के रफू चक्कर हो गई। क्या है पूरा मामला, इस पूरे मामले की आज हम तहकीकात करेंगे। आप हमारे साथ बने रहिए और ये वीडियो आप सभी के लिए बेहद ही महत्वपूर्ण रहने वाला है, क्योंकि इस प्रकार की ठगी से आप बच सकते हैं। अगर आपके वहाँ भी इस प्रकार की ठगी देखने को मिले तो आप पहले से सतर्क हो जाएंगे। ये जो तस्वीरें मैं दिखा रहा हूँ एक गांव की है। मैं गांव का नाम तो अभी नहीं बताऊंगा, मैं लास्ट में इस गांव का नाम बताऊंगा। पहले ये जो, ये जो तस्वीरें आप देख रहे हैं कि ये वो महिलाएं हैं जिनकी लगभग ये इन लोगों का कहना है कि 10 लाख रुपए लेकर के एक महिला यूट्यूबर फरार हो गई है। क्या है पूरा मामला, इन्हीं से हम समझेंगे। तो आप देख पा रहे हैं कि यहाँ पे लगभग 40 महिलाएं हैं, उनसे हम बातचीत करेंगे। तो किनका किनका पैसा लेकर के वो महिला गई है वे यहाँ पे आ जाएं। जिनका जिनका पैसा लेकर के वो महिला भगी है वे आ जाइए आप सभी। क्या है पूरा मामला, थोड़ा बताइए हमारे दर्शकों को।
हमारा मामला ये है कि डेढ़ लाख समूह से लेकर भागी है, एक लाख साठ हज़ार नगद लेकर भागी है और मकान भ- पर मकान पर बारह लाख रुपया लेकर भागी है।
हम्म। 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 हम्म।
हाँ, और हम लोग के पास कागज़ है, मकान दूसरे के हाथे भी, प्रभु के हाथे भी बेच दिए हैं और उसी से भी पैसा ले लिए हैं, हमसे भी पैसा ले लिए हैं और लेकर फरार हो गई है।
हम्म। अच्छा, मतलब पैसा वो क्यों आपने उसे दिया?
हम्म? वो हमसे पैसा लिए है कि मकान पर, कि मकान तुमरे नामे कर देंगे।
पैसा क्यों दिया आप? अच्छा, मकान आपके नाम वो करेगी, यानी बेच रही थी आपको।
हाँ, बेच रही थी हमारे हाथ से।
तो कितना पैसा आपने दिया था?
बारह लाख।
बारह लाख आपने दिया?
बारह लाख रुपया मकान पर हम दिए हैं।
तो मतलब ये ट्रांजैक्शन कैसे हुआ, कैश दी थी या ऑनलाइन की थी?
एक लाख रुपया हम कचहरी से दिए हैं और बाकी पैसा हम हाथ से दिए हैं, कैश दिए हैं।
हम्म। कैश दी हैं। तो आप समझ सकते हैं कि कितना बड़ा इनके साथ फ्रॉड हुआ है। तो मतलब आपने एक बार जांच पड़ताल भी नहीं किया और पैसा ऐसे ही दे दिया।
पैसा हमसे वो लिए हैं कि कहे हैं कि तुमको हम अपना मकान लिख देंगे तुम्हारे नाम से और किसी को तुम बताना नहीं।
हम्म हम्म हम्म।
हाँ।
तो इत, ये बताइए इतना बड़ा रकम आप दे रही हैं तो आपसे वो यह कह रहे हैं कि किसी को बताना नहीं तो इसमें आपने मतलब ये नहीं समझा कि कहीं ऐसा तो नहीं मेरे साथ फ्रॉड हो रहा है?
तो तो पैसा तो हम पैसा हम दे दिए हैं तो हम कचहरी लिया कर गए हैं।
हम्म हम्म
कचहरी से उसको लिखवाए हैं।
हम्म
उसको एक लाख रुपया उसको खाता में ट्रांसफ़र भी किए हैं।
हम्म। कहाँ लिखवाई थी आप?
वहाँ चौरी चौरा।
हम्म
हाँ। चौरी चौरा कचहरी में लिखवाए हैं।
हम्म।
हाँ।
किस पेपर पे लिखवाई थी?
हैं?
किस पेपर पे लिखवाई थी वो?
हम साठ साठ हज़ार के पेपर पर लिखवाए स्टाम्प पर हाँ हाँ स्टाम्प।
स्टम्प पेपर था? हम्म। कहीं ऐसा तो नहीं नकली स्टम्प पेपर भी रहा हो?
नहीं हम कागज़ भी आपको दिखा देंगे।
हम्म। हम्म कागज़ है आपके पास?
हाँ कागज़ है बकिर तो हमारे पास ये टाइम नहीं है कागज़ है।
हम्म। हम्म। हम्म।
हाँ।
चलिए तो इनका मामला हमें लगता है कि आप सभी समझ गए होंगे और भी जो महिलाएं हैं जिनसे वो पैसा लेकर के गई हैं उनसे हम बातचीत करते हैं कि उनको क्या कह करके वो पैसा इनसे लेकर के भगी हैं। क्या नाम होगा आपका?
सर मेरा नाम कुमकुम देवी है और मेरे से सर पैसा लेकर भगी बोली कि मतलब कह रही थी कि मेरे आदमी का तबीयत खराब हो गया है। मेरे आदमी का मतलब वो क्या बोलते किडनी खराब हो गया है मेरे आदमी का दवा कराना है कि हमें पैसा दे दो।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो हमें क्या पता था कि सर मतलब लेकर भग जाएगी। तो हम बोले कि ठीक है बोल रहे कि दो चार दिन में दे देंगे वापस कर देंगे। तो हम कहे ठीक है तो दो चार दिन के करारे में ले गई और पचपन हज़ार रुपया सर मेरा लेकर फरार हो गई।
कितना पैसा? पचपन पचपन हजार।
पचपन हज़ार रुपया सर हाँ हाँ पचपन हज़ार मतलब सर एक एक बार में नहीं दिए हैं दो तीन बार करके मतलब ऐसे ऐसे ले गई।
हम्म। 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 हम्म।
बोल रही थी कि मतलब खेत है बेचेंगे तो मतलब हम वापस कर देंगे।
वापस कर देंगे।
हाँ तो सर हमें क्या पता था कि लेकर फरार हो जाएगी।
हम्म।
हम लोगों से ऐसे लेकर गई है सर।
अच्छा।
मेरी एक सिस्टर है देखिए जो रिश्तेदार है वो भी मतलब उसको हम ले आ नहीं सकते चैनल में मतलब उससे भी बोली कि दे दो मतलब हम दे देंगे।
और हम्म।
एक दिन के करारे दस हज़ार रुपये उससे भी लेकर फरार हो गई।
अच्छा। तो देख पा रहे हैं कि ये ऐसा मामला देखने को मिल रहा है। क्या चीज़?
सबके के नाम से।
अच्छा उसका नाम क्या है जो लेकर के भगा है? उसका नाम क्या है?
उसका नाम है रेशमा।
रेशमा।
रेशमा देवी और उसके पति का नाम है।
वो कहाँ पे रहती थी?
सर यहीं पे रहती थी उसका वही जो मकान है दुताला मकान है वही उसका मकान है।
हम्म। हम्म।
घर पे ही रहती थी सर।
हम्म।
हम लोग के साथ सर हम भी वीडियो बनाते हैं।
हम्म।
हम लोग के भी साथ रहती थी वीडियो बनाती थी। तो सर हम लोगों को क्या पता था कि हम लोग के साथ ऐसे कर देगी।
अच्छा। आप लोग साथ में वीडियो बनाते थे?
हाँ हम लोग हाँ सर हम लोग भी साथ में रहते थे वीडियो बनाते थे लेकिन हम लोगों को नहीं पता था कि हम लोग के साथ ऐसे करेगी।
हम्म। हम्म। इस तरह से जालसाजी देखने को मिलेगा। क्या नाम होगा आपका?
सबसे पहले इस चैनल में मेरा स्वागत है और मेरा नाम लक्ष्मी देवी है और हम भी वीडियो बनाते हैं और वो रेशमा और कुमकुम लक्ष्मी हम लोग मतलब तीनों वीडियो बनाते थे और वो हम लोग की मतलब फ्रेंड बन गई थी, साथ में हम लोग रहते थे, वीडियो बनाते थे और ऐसा ही करके झांसे में पड़ा करके हमसे किस्त निकलवाई थी इक्यावन हज़ार का।
हम्म हम्म। हम्म हम्म।
इक्यावन हज़ार का किस्त निकलवा करके कम तीस, इकतीस हज़ार रुपया तो जमा कर दी है।
अच्छा।
अभी बीस हज़ार मेरे नाम पे गिर रहा है, जो मुझे सर बोलना है कि तुम्हें जमा करना पड़ेगा क्योंकि तुम्हारे नाम से है।
हम्म।
और सर हम उसको अपने पास से भी हम दो बार में करके उसे पैसा दिए तीस हज़ार रुपया।
हम्म।
तीस हज़ार तो टोटल मिला करके उसमें बीस हज़ार और ये मतलब बच गया पचास हज़ार रुपया मेरा है अभी इस समय। तो ताकि मान लीजिए हम कहाँ से भरेंगे, हमारे आदमी गरीब हैं, हमारे तीन बच्चे हैं, पढ़ा रहे हैं, लिखा रहे हैं।
अच्छा लोन क्यों निकाली थी आप?
लोन वो बोल रहे थे, उसके आदमी भी साथ में मेरे घर पे आकर के गिड़गिड़ाने लगा कि मेरे क्या नाम है, मेरी सार की शादी हुई है, उसमें जेवर और गहना मतलब जो खरीदी थी कि उसमें उधार बाकी है कि दे दो और क्या नाम है निकाल करके, और मेरी साली पैसा ली है, दो तीन लाख रुपया हम उसे दिए हैं और खेत भी बेची है वो अपना, बहुत सारा उसके पास पैसे था।
सर बस वही सबको झांसे में यही फंसा रही थी कि खेत बेच कर देंगे, घर बेच के देंगे।
और यही फंसा पर के सब सब एक दूसरे को घर बेच के देंगे करके देंगे, तो बहुत रोने गिल हम लोग के साथ भी रह के खाई है, हम लोग के घर खा के सर जी भी है वो हम लोग के साथ, वो जहाँ भी है देखती होगी।
अच्छा लेकिन थोड़ा भी आपने नहीं सोचा अगर वो कह दे कि आप कुआँ में कूद जाइए तो आप कुआँ में कूद जाएँगी?
सही बात है, हम सब हम मान रहे हैं सर, लेकिन उसे किस्त देने हम मतलब हो गया समय कम से कम डेढ़ साल हो गया, दो साल का किस्त था, उसमें भर दी है तीस हज़ार रुपया, बीस हज़ार रुपया बचा है और तीस हज़ार रुपया नगद का हम उसे पैसा दिए हैं।
हम्म।
हाँ, और सबका पैसा कुछ ना कुछ ऐसे करके दो दो तीन तीन किस्त, और जो औरतें के नाम से, और एक मैडम भी इसमें है, उसका नाम रेनू है, तो रेनू क्या नाम है वो ब्राह्मण है ना वो, वो भी है, तो दोनों साथ में मिल करके, वो दोनों मिल करके वो अपने घर पे बेड पे जा करके सर बताइए वो मीटिंग करवा रही थी सात बजे रात में।
अच्छा।
और औरतों से लोग भी बोल रही थी कि मतलब कि तुम्हारे पैसा पास हुआ है दस हज़ार रुपया पंद्रह हज़ार रुपया, औरतें बोल रही थी कि हमें ज़रूरत नहीं है, हम नहीं लेंगे। तो बोल रही थी कि नहीं ज़रूरत है तो कम से कम ले करके सेटलमेंट कर दो, अंगूठा लगा करके निकाल के, और उसके बाद से जब ज़रूरत पड़ेगा तो इससे ज़्यादा पैसा पास होके आएगा।
हम्म।
ये गरीबी औरतें घर पे तो कुछ है नहीं लोगों को, अब झांसे में आकर के लालच में पड़ करके जो पैसा पास हुआ था ले आकर के अंगूठे लगवा लगवा के, और वो मैडम बोले थी कि ब्रांच पे क्या करने के लिए तुम लोग जाओगी, पैसा लगेगा उतना दूर जाने के लिए, वही काम मैं यहाँ पे करने आ रही हूँ, वहाँ काम भी वही होगा, तो मुझे हाथ में दे दो।
हम्म। हम्म।
हम लोग के सामने पैसा जितना भी औरतें दिए हैं सेटलमेंट के लिए, एक दूसरे का सभी लोग जानते हैं, सेटलमेंट के लिए हम लोग पैसा दिए हैं, ए, सबका किसी ना किसी का, कोई का चालीस हज़ार है, किसी का बत्तीस हज़ार है, तो किसी का बीस हज़ार, ऐसे ऐसे करके पैसा सबका इकट्ठा ले लिया है, उसमें वो भी मिली हुई है।
ये क्या कागज़ दिखा रही हैं?
ये कागज़ इनका।
क्या मामला है आपका?
मामला है ये सुगम्य फाइनेंस के हम किस्त निकाले थे तो उनको दिए थे हम सेटल करने के लिए और लेकर के पैसा खा गई हैं, भग गई हैं, किस्त भर रही थी।
अच्छा। हम्म। मतलब कैसे क्या कैसे पैसा लेकर के आपका भग गई?
भग गई हैं कह करके जो हम ले जाएँगे इसको सेटल करेंगे।
कितना पैसा आपका ली थी?
पचास हज़ार।
पचास हज़ार आपने दे दिया।
पचास हज़ार हमने निकाल के दे दिए।
लोन कितने का करा रही थी?
पचास हज़ार का लोन मिला है और ये हाँ और ये निकाल को हमको कहे हम पैसा हमको नहीं चाहिए।
पच अच्छा लोन मिला है। हम्म।
आप ले जाके इसको सेटल कर दीजिए। तो हमारे नाम पर ले गई सेटल करने। आ सेटल करके ले आई तो बोली सेटल कर दी हूँ, आप पैसा चुपके चुपके भर रही थी। आज वो भग गई है तो साहब आकर हमारे दरवाजे बैठे हैं, सुगम्य फाइनेंस के साहब आए हैं, बैठे हैं दरवाजे पैसा के लिए और लेके भग गई है। और दो किस्तें और था,
तो पहले मैं इनका मामला आपको समझा देता हूँ, इसका इनका मामला क्या है। सारे डॉक्यूमेंट्स इनके हैं और इन्होंने उस महिला को दिए थे कि आप हमारा पैसा निकलवा दीजिए, लेकिन वो जैसे ही महिला के हाथ में पैसा आया वो महिला पैसा लेकर के रफू चक्कर हो गई। अब ये जो Sugamya finance private limited company है, वो कंपनी जिसके नाम से लोन निकला हुआ है उसे दबोच रही है। तो भाई जाहिर सी बात है, जिसके नाम से लोन निकला है उसी को फाइनेंस जो कंपनी है वो दबोचेगी। तो फिर क्या हुआ?
एक एक और निकाल के बोलना हाँ भारत फाइनेंस चैनल से दिए थे, वो भी
भारत फाइनेंस हाँ भारत।
हम्म हम्म अच्छा, दो बार
निकाल के सेटल करने के लिए। वो बोली थी
मतलब हाँ जैसे सर ये तो
हाँ
ठगी हुआ है।
अलग ये तो अलग की है, एक और
हम्म
ये अलग है।
है जो जो बोली है लक्ष्मी देवी, उसमें भी है वो, इसमें भी मतलब उस मतलब किसमें है तो मतलब उसमें भी इनका दो शायद दो है ना,
हाँ लीजिए।
हम्म
उसमें भी दो है, उसमें भी बोल रही थी कि मतलब उसमें भी सेटल कर
हम्म हम्म
पच्चीस हज़ार पच्चीस हज़ार उसमें दिए थे,
दो, तो उसमें भी निकाल करके अंगूठा लगा करके बोली कि ठीक है ले जाओ सेटल कर दो, तो मतलब ये भी उसमें भी निकाल कर देंगे, वो भी पैसा लेकर फरार हो गई है। इनके नाम से मतलब सोचिए पचास हज़ार ये है और दो किस्त मतलब डेढ़ लाख ये है।
फरार हो डेढ़ लाख रुपया हमारा हो रहा है, डेढ़ लाख किस्त है और जो बाकी दिए हैं हाथ फिर पैसा वो अलग है, लेकिन डेढ़ लाख रुपया किस्त का है।
अच्छा,
अभी साहब लोग आकर हमारे दरवाजे बैठे हैं।
सबका चूना लगा के गई।
सबका चूना लगा के गई है सर।
इतने औरतें
हम ही लोग के घर पे खा के वो जी है, हम ही लोग बचाने वाले हैं। कुमकुम है और एक हम हैं। और हमारे हस्बैंड जब घर पे रहते थे बारह बजे रात को, दस बजे रात को हम लोग लेकर उसे लाद के भागते थे उसे बचाने के लिए। और हम लोग के साथ ऐसा धोखाबाज, ये कहीं पे जाए वीडियो तो दोस्तों आप लोग से रिक्वेस्ट है, ये फरेड़ी औरत कहीं पे मिले आप लोगों को तो आप लोग हम लोग को बताइए और आप लोग हम लोग का सपोर्ट कीजिए। सारी औरतें रो रही हैं, कहाँ से किस्त भरेंगी, सभी गरीबों को ये फंसा दिए।
अभी सर तो उतना है नहीं, अभी तो उस टोले पर के भी तीन चार औरतें हैं जो इतना गरीब है, जिस दिन वो पैसा लेकर भागी उस औरत को इतना तबीयत खराब हो गया कि सर ले जाकर उसको हॉस्पिटल में भर्ती किए गए और दवा सुई सब हुआ, तब जाकर वो औरत कैसे बची
अब अभी औरतें
अच्छा चलिए ठीक है, ये तो सारा मामला अब समझ में आ रहा है।
है।
क्या आपने ये सारा मामला जो है प्रशासनिक अधिकारियों को बताया, पुलिस वालों पे, पुलिस वालों से मिलकर एफआईआर वगैरह किया आप लोगों ने?
हाँ हाँ कल का हो
हाँ सर हम लोग कल गए थे
अच्छा
गया है।
तो वहाँ पे सर लोग बोले कि ठीक है कोई सबूत है तो दिखा। हम लोग बोले कि सर सबूत तो कुछ भी नहीं है, हम लोग क्या दिखाएं, बस यही वो लोग बोले हैं। तो जैसे
और वो जो रेनू मैडम है, वो जो उसके हाथ में जो पैसा दिया गया वो साबुत है, और वो भी इस समय झूठ बोल रही है कि हमें तुम लोग पैसा नहीं दी हो, हम लोग खुद के।
अच्छा अच्छा, वो है कहाँ, कुछ पता है?
और इस समय वो क्या कहाँ पे पीपीगंज में बता रहे कि हम पीपीगंज में हैं। कल बोली है कि कल हम आएंगे, आज की डेट में वो आने वाली है। अब पता नहीं सर वो आएगी कि नहीं आएगी, कोई गारंटी नहीं है। ये दोनों मिलके खाई हुई है पैसा।
दोनों मिल के खाई हैं।
अब बताइए सर, मानते हैं कि रेशमा मतलब चुट्टिन है, चुरा रही है तो कम से कम मैडम सही है तो उसे तो बताना चाहिए ना।
जो मीटिंग करने आती थी सर उसको समझना चाहिए ना।
उसे कहना चाहिए ना कि तुम इसके हाथ में पैसा मत दो, चाहे मेरे हाथ में मत दो, बाहर मीटिंग कराओ, ऐसी औरत है, फरेड औरत है, उसे तो कहना चाहिए ना कुछ। तो वो भी नहीं बताई, दोनों मिलके खाइए। चार औरतों के नाम से सामान भी निकलवाई है, फिंगर लगवा करके फ्रिज, कूलर और मोबाइल सब निकलवाई है। तो यही सब बात है।
तो आप देख रहे हैं ये तिहा गांव का एक ऐसा फ्रॉड का मामला देखने को मिला है और मुझे विश्वास है कि जो भी ये व्यूअर्स हमारे वीडियो देख रहे हैं काफ़ी कुछ सीखने को इन्हें मिला होगा। बाकी आप क्या सोचते हैं इस प्रकार के फ्रॉड के विषय में? अगर आपके भी साथ कोई ऐसा फ्रॉड हुआ हो तो आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। बाकी हमारे साथ जुड़े रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।